दोस्तों स्वागत है आपका स्टड़ी चक्रा ने जैसे कि आपको मालूम है यह स्टड़ी चक्रा एड्यूकेशनल वीडियो बनाता है और फॉनिक्स के और ड़री कुछ वीडियो बना चुके हैं बात से सुरू करें ग्रामर की श्रीज फॉनिक्स के जितने वी वीडियो अगर आपने देखे हैं उसमें कुछ नहीं समझ में आता है तो कॉमेंट बोक्स में जाईए पहले सब्सक्राइब कीजिए स्टड़ी चक्रा को फिर कॉमेंट बोक्स में जाईए और अपने सजेशन लिखें कॉमेंट्स लिखें क्वेस्च सबसे इंपोर्टेंट है सिर्फ रूल्स या कोई ग्रामर के फंडे समझ लेने से नहीं होता है समझना तो जरूरी है वह तो एक डायरेक्शन है जैसे आइवे पर आप जाते हैं लेफ्ट टन राइट टन यह सब जो सिगनल्स आपको मिलते हो सिगनल्स है लेकिन प्रैक्टिस से प्रैक्टिस करता है उसको सुना ही देता है अजार वर्ट सुना ही दे रहे हैं जा रहे हैं तो वही काम आपको करना है जितना उसके प्रैक्टिस करना है जब यह रूल्स मालूम पढ़ जाएंगे उसके बाद और प्रैक्टिस क्या करेंगे प्रैक्टिस वर्ट्स की करे तो complex sentence, simple sentence, कोई भी sentence बनाने के लिए words की सबसे ज़्यादा ज़रूत है, words की बहुत एहमियत है, इसमें आपको समझना पड़ेगा और फिर memorize भी करना पड़ेगा, सिर्फ ऐसे बिना समझे memorize करोगे, तो कुछ आगे नहीं बढ़ने वाली बात, अब सवाल यह उठता है, कितने words आप memorize करोगे, तो एक estimate के हिसाब से मैंने कहीं चुना है, कि Shakespeare, जो कि लिट्रेचर, इंग्लिस लिट्रेचर का बगवान था, गौड था, उसकी कलम से 15,000 different words निकले है, जबकि actually आप एक कोई मोटी dictionary निकालेंगे, तो उसमें करीब करीब दो लाख words होगे, दो लाख words होगे, अब वो जो आप मैं बता रहा हूँ 15,000 words, उसमें से भी 10,000 words आज के जबाने में कोई काम नहीं आने माज़े, सिर्फ 5,000 बचे, तो अपने को वहां तक तो पहुचना नहीं है, जो काम अपन कर रहे हैं अभी, अगर मान लो 10% भी अपन memorize करने की कोसिस करे, तो different words 500 भी पहले फर्स शॉट में अगर 500 words भी memorize कर लें, तो अपन अच्छी खास English बोलने लग जाएंगे, समझ के, समझ के memorize करना है, तो आईए उसी दिशा में आगे बढ़ते हैं और कोशिस करते हैं, यह मेरी यह कोशिस है, कि आप यहां तक पहुंच सके, पहली बात, कोई भी word हो, कोई भ मिलेंगे आपको, यह classification है, parts of speech, इन में से कोई ना कोई classification हो गई, ऐसा हो नहीं सकता कि इन नौ के अलावा और कोई classification में आपको मिलेंगे, नावन हो सकता है, प्रोणावन हो सकता है, adjective हो सकता है, word हो सकता है, adverb हो सकता है, conjunction हो सकता है, interjection हो सकता है, preposition हो सकता है, यह article हो सकता ह क्लासिफिकेशन समझना है और फिर वर्डs memorize करकै एके क्लासिफिकेशन में समझना है कि वर्ड कॉन से क्लासिफिकेशन में जाएगा यह आगे बढ़ते बढ़ते करेंगे अब यह नाउन प्रोण तो इतनी सी है पूरे ग्रामर का जो जिस्ट है जो निचोड है वो इतना ही आपने को इतना ही समझने का है कि जब यह वर्ड कोई बोलेगा तो इसमें से कौन से क्लासिक्टिकेशन नहीं हो जा रहे है फिर एक तब इजी हो जाएगा सेंटेंस बनाना सेंटेंस को बोलना समझना आज के लिए इतना ही आगे से हम शुरू करेंगे नाउन से प्रोनाउन से एक एक चीज को लेंगे और उसको पूरे एक्स्टेंसिवी डंस सुझेंगे थेंक्यू मेरा चैनल अगर आपको अच्छा लगा सब्सक्राइब कीजिए आगे शेयर कीजिए ताकि आगे से आगे कई लोगों को मिनत सब्सक्राइब करने पर एक ती ज्यान रखिए बादी में बेल का सिंबल है उसको क्लिक करिए थेंक्यू कंधों से दिलते हैं कंधे कदमों से कदम मिलते हैं हम चलते हैं जब ऐसे ओ दिल दुश्मन के हिलते हैं